नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV का खास शो Maharashtra फाइल्स। आपके साथ मैं हूं परवीन शेख। आपको बताएंगे कांग्रेस में क्यों मचा है टिकटों पर बवाल, seat sharing पर क्या बोल गए शरद पवार, एकनाथ शिंदे के नामांकन में क्या है खास और आदित्य ठाकरे की जीत कैसे हुई मुश्किल। इसके अलावा जानेंगे कौन किसकी बढ़ा रहा है टेंशन। साथ ही आपको इन सभी खबरों से कराएंगे रूबरू। लेकिन तमाम बड़ी खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक नजर डालते हैं Maharashtra की टॉप हेडलाइंस पर। Maharashtra में टिकट बंटवारे के बाद महाविकास अघाड़ी में घमासान, Kalyan Bhiwandi से लेकर Nalasopara तक मचा है बवाल। महाविकास अघाड़ी को 40 सीटों पर लगेगा झटका, Akhilesh से लेकर Owaisi के दांव से मुस्लिम होंगे कंफ्यूज। महाविकास अघाड़ी में seat sharing पर खींचतान के बीच शरद पवार का बड़ा बयान, बोले हम Maharashtra में सरकार बनाएंगे, पिचानवे फीसदी सीटों पर बन गई है बात। सीएम एकनाथ शिंदे ने दाखिल किया अपना नामांकन, कोपरी पांचपाखाड़ी से लड़ेंगे चुनाव। Deputy CM Devendra Fadnavis का बड़ा दावा, बोले Maharashtra में अकेले नहीं जीत सकती BJP, फडणवीस के दावे ने बढ़ाई सियासी टेंशन। खबरों में सबसे पहले बात महाविकास अघाड़ी में मची बगावत की। आज Maharashtra चुनाव में नामांकन का आखिरी दिन है, लेकिन Kalyan जिला कांग्रेस में बागियों ने टेंशन बढ़ा रखी है। 125 कार्यकर्ताओं ने ये कहते हुए सामूहिक इस्तीफा दे दिया कि इस चुनाव में कोकण और ठाणे जिलों से कांग्रेस को बाहर कर दिया गया है। जिला अध्यक्ष सचिन पोटे ने अपने सभी पदों से इस्तीफा दे दिया। इसके अलावा पोटे ने कहा कि पार्टी नेताओं को Kalyan ईस्ट और पश्चिम विधानसभा सीट से अपने लिए उसे लेनी चाहिए और एक दशक से भी ज्यादा वक्त से हम ईमानदारी से काम कर रहे हैं। हमने लोकसभा चुनाव से लेकर अब तक गठबंधन धर्म का पालन किया। विधानसभा चुनाव में कोंकण और ठाणे जिलों में कांग्रेस के लिए अनुकूल माहौल होने के बावजूद पार्टी के लिए एक भी सीट नहीं छोड़ी गई। Bhiwandi को छोड़कर ठाणे जिले में पंजे को उखाड़ने का काम किया गया है। पोटे ने कहा कि हम जल्द ही फैसला लेंगे कि चुनाव में उद्धव गुट के उम्मीदवार के लिए काम करना है या नहीं। मीडिया से बात करते हुए यहाँ पर महिला जिला अध्यक्ष कंचन कुलकर्णी, उपाध्यक्ष राजा भाऊ पाटकर, ब्लॉक अध्यक्ष विमल ठक्कर और प्रदेश सदस्य मुन्ना तिवारी, युवा कांग्रेस अध्यक्ष जपजीत सिंह, ब्लॉक अध्यक्ष शकील खान मौजूद थे। महाविकास अघाड़ी में Bhiwandi से पूर्व और पश्चिम विधानसभाओं में उम्मीदवारी को लेकर घमासान मचा हुआ है। Bhiwandi ईस्ट सपा के पास है, जिसका शिवसेना यूबीटी ने कड़ा विरोध किया और सामूहिक इस्तीफे की चेतावनी दी है। इसी तरह पश्चिम में कांग्रेस ने Bhiwandi ग्रामीण के जिला अध्यक्ष दयानंद चोरघे को उम्मीदवार बनाया। उनके नाम की घोषणा होते ही पार्टी में दो खेमों में बंट गई। कार्यकर्ताओं का आरोप है कि चोरघे का यहां कोई जनाधार नहीं है। स्थानीय नेता लोकसभा चुनाव के बाद ही यहां या तो मुस्लिम या किसी जनाधार वाले नेता की उम्मीदवारी की मांग कर रहे थे। पूर्व महापौर विलास पाटिल और अब्दुल रशीद ताहिर मोमिन के घर के पास रात भर कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया।
मोमिन ने कहा कि कांग्रेस के सभी नगर सेवक और पदाधिकारी इस फैसले से नाराज हैं। तो कांग्रेस के सभी नेताओं और कार्यकर्ताओं ने यह फैसला किया है कि अगर 29 अक्टूबर तक पार्टी ने इस फैसले पर पुनर्विचार नहीं किया तो कोई बड़ा फैसला लिया जाएगा। वहीं पार्टी ने कहा है कि उनका दावा बरकरार है और वो नामांकन की आखिरी शाम अगले कदम की जानकारी देंगे। यानी कांग्रेस में एक बड़ी बगावत देखने को मिल सकती है। अभी तक यहाँ पर दर्जनों इस्तीफे हो चुके हैं। खबरों की माने तो कई बड़े नेता भी कांग्रेस से इस्तीफा दे सकते हैं। खबरों में आगे बढ़ते हैं और बात उन सीटों की जहां फंसा हुआ है अघाड़ी। Maharashtra में मुस्लिम वोटरों की संख्या कुल आबादी के करीब 12 फीसदी है। 2011 की जनगणना के मुताबिक Maharashtra में ग्यारह दशमलव चौवन फीसदी यानी करीब डेढ़ करोड़ मुस्लिम हैं। ये मुस्लिम वोटर Maharashtra की 40 सीटों के नतीजों में बड़े उलटफेर की ताकत रखते हैं। महायुति से लेकर महाविकास अघाड़ी तक की तरफ से उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया गया है और इस बीच समाजवादी पार्टी और एआईएमआईएम ने महाविकास अघाड़ी गठबंधन की टेंशन बढ़ा दी है। समाजवादी पार्टी सुप्रीमो Akhilesh यादव MVA गठबंधन की तरफ से सीटें नहीं दिए जाने से नाराज हैं। Akhilesh यादव ने 27 अक्टूबर को महाविकास अघाड़ी को चेतावनी दे डाली। समाजवादी पार्टी और असदुद्दीन Owaisi की एंट्री ने कांग्रेस और एनसीपी की टेंशन बढ़ा रखी है। इन पार्टियों के चुनावी मैदान में उतरने से सीधे तौर पर मुस्लिम वोटों में बंटवारे की संभावना बन सकती है। अगर ऐसा होता है तो कई सीटों पर चुनावी नतीजे बदल सकते हैं। वहीं असदुद्दीन Owaisi की पार्टी अकेले दम पर ही Maharashtra चुनाव में 45 सीटों पर उम्मीदवार उतार सकती है। पिछले विधानसभा चुनाव में एआईएमआईएम ने 44 विधानसभा सीटों पर अपने उम्मीदवारों का ऐलान किया था। इनमें से कई सीटें ऐसी हैं जहां 30 फीसदी से ज्यादा मुस्लिम वोटर है। Owaisi की पार्टी एआईएमआईएम मुस्लिम, दलित और पिछड़ा वर्ग का वोट पाकर किंग मेकर बनने की कोशिश में लगी हुई है। पिछली बार के Maharashtra विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के 3, एनसीपी के 2, समाजवादी पार्टी के 2, एआईएमआईएम और शिवसेना का एक एक मुस्लिम विधायक था, उसने जीत हासिल की थी। Maharashtra के उत्तरी कोंकण, खानदेश, मराठवाड़ा और पश्चिमी विदर्भ में मुस्लिमों की संख्या ज्यादा है। पिछली बार के चुनाव में 10 मुस्लिम विधायक चुनाव जीते थे, जिनमें से 3 कांग्रेस के, 2 एनसीपी के, 2 सपा के और 2 एआईएमआईएम और 1 शिवसेना का उम्मीदवार जीता है। खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात शरद पवार की। महाविकास अघाड़ी के बीच कुछ सीटों पर खींचतान बरकरार है। शरद पवार ने साफ किया है कि 288 सीटों में से करीब पिचानवे फीसदी सीटों पर आपसी सहमति से फैसला हो गया है। उन्होंने कहा है कि लोगों के हित के लिए हम राज्य में सरकार बदलना चाहते हैं। बारामती में मीडिया से बातचीत में शरद पवार ने कहा, मैं नियमित रूप से Maharashtra के सभी जिलों की समीक्षा कर रहा हूं। लोकसभा चुनाव के दौरान Maharashtra के लोगों ने हमें जबरदस्त रिस्पांस दिया। उन्होंने हमें 48 में से 31 सीटें दी। मैं उनका बहुत आभारी हूं। अब विधानसभा चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो गई है। पवार ने आगे कहा कि महाविकास अघाड़ी Maharashtra की सभी सीटों पर चुनाव लड़ रही है। 288 सीटों में से करीब पिचानवे फीसदी सीटों पर सहमति से फैसला हो गया, बाकी सीटों पर चर्चा जारी है, यानी खींचतान अभी भी बरकरार है। इसके साथ ही शरद पवार ने यह भी कहा कि वो Maharashtra में सरकार बदलना चाहते हैं। Maharashtra के लोगों के बहुत सारे मुद्दे लंबित हैं क्योंकि उन्हें उन लोगों द्वारा हल नहीं किया गया है जो मौजूदा सत्ता में है। मैं Maharashtra के लोगों को भरोसा देना चाहता हूं कि महाविकास अघाड़ी के लोगों के हित में सरकार लाएंगे। Maharashtra में शरद पवार गुट की एनसीपी ने विधानसभा चुनाव के लिए रविवार को तीसरी लिस्ट में नौ उम्मीदवारों की घोषणा की। इससे पहले शनिवार को यानी 26 अक्टूबर को 22 उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट जारी की गई थी, जिसमें पार्टी विधायक संदीप क्षीरसागर को बीड से मैदान में उतारा गया। नासिक जिले के डिंडोरी से सुनीता चरोस्कर को विधानसभा उपाध्यक्ष नरहरी जिरवाल के खिलाफ उम्मीदवार बनाया गया, जिन्हें अजीत पवार के नेतृत्व वाली एनसीपी ने मैदान में उतारा है। इधर शरद पवार की पार्टी ने अब तक छिहत्तर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। Maharashtra में विधानसभा चुनाव को लेकर नामांकन पत्र दाखिल करने की जो आखिरी समय सीमा है वो उनतीस अक्टूबर है। दो सौ अट्ठासी सीटों पर 20 नवंबर को चुनाव होंगे, जबकि नतीजे 23 नवंबर को घोषित होंगे। खबरों में अब बात एकनाथ शिंदे की। Maharashtra विधानसभा चुनाव के लिए शिवसेना प्रमुख और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने अपना नामांकन पत्र दाखिल कर दिया। कोपरी पांच पखाड़ी सीट से उम्मीदवार एकनाथ शिंदे ने पर्चा भर दिया है। उनके साथ उनके परिवार वाले और डिप्टी सीएम और बीजेपी नेता देवेंद्र फडणवीस मौजूद थे। इसके बाद ठाणे में एकनाथ शिंदे की शिवसेना का शक्ति प्रदर्शन भी देखने को मिला। नामांकन स्थल पर सीएम एकनाथ शिंदे का समर्थन करने के लिए शिवसेना के कई नेता और कार्यकर्ता मौजूद रहे। नामांकन दाखिल करने के बाद शिवसेना के शक्ति प्रदर्शन के तौर पर बड़ी रैली निकाली गई। इस दौरान सीएम एकनाथ शिंदे और कई नेता, विधायक, सांसद भी मौजूद रहे। एकनाथ शिंदे कोपरी पांच पखाड़ी सीट से लगातार जीतते आए हैं और एक बार फिर अपनी किस्मत आजमाने जा रहे हैं। उनके सामने उद्धव गुट के केदार दिघे चुनावी मैदान में कहा जा सकता है ठाणे उनका घर भी है और गढ़ भी है। इस बीच शिवसेना नेताओं का कहना है कि इस बार सौ फीसदी नहीं बल्कि हजार फीसदी तय है कि एकनाथ शिंदे ही अगले मुख्यमंत्री बनेंगे। उन पर Balashaeb Thakeray और Maharashtra की जनता का आशीर्वाद है। खबरों के आखिर में बात फडणवीस के दावे की। Deputy CM Devendra Fadnavis के दावे ने सियासी पारा हाई कर दिया है। दरअसल देवेंद्र फडणवीस ने चुनावों के बीच बड़ा दावा करते हुए कहा कि Maharashtra में बीजेपी अकेले चुनाव नहीं लड़ सकती, जमीनी हकीकत को समझना जरूरी है। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि महायुति गठबंधन के सहयोगियों के साथ मिलकर जीत जरूर हासिल कर सकती है। एक टीवी शो में देवेंद्र फडणवीस ने बीजेपी, एकनाथ शिंदे और अजीत पवार गुट की एकजुटता को जीत का जरिया बताया। उन्होंने कहा कि तीनों पार्टियों के वोट मिलाकर ही महायुति विजयी होगी। बीजेपी अकेले चुनाव जीत नहीं सकती, इसलिए फिर भी सबसे ज्यादा सीटें और वोट शेयर के साथ Maharashtra की सबसे बड़ी पार्टी बनेगी। Maharashtra चुनाव में बीजेपी के कुछ नेताओं को टिकट नहीं मिलने पर उनकी नाराजगी की खबरें और बगावत की आशंका है। इसको लेकर देवेंद्र फडणवीस का कहना है कि उन्हें अपने कुछ महत्वाकांक्षी दावेदारों के लिए दुख है जिन्हें इस बार चुनाव लड़ने का मौका नहीं मिल सका। राज्य की मौजूदा स्थिति ऐसी है कि जैसे कई फिल्में बन रही हैं और हर महत्वाकांक्षी अभिनेता को मुख्य किरदार मिल सकता है। जानकारी के लिए बता दें कि बीजेपी ने अब तक दो में से 121 सीटों पर अपने नाम फाइनल कर दिए। वहीं Deputy CM Devendra Fadnavis ने यह भरोसा जताया कि BJP Maharashtra में शिवसेना, एनसीपी और रामदास अठावले की रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया की मदद से सरकार बनाएगी। इसके अलावा लोकसभा चुनाव में वोट जिहाद का जिक्र करते हुए Deputy CM Devendra Fadnavis ने दावा किया कि महायुति गठबंधन को 48 सीटों में से सिर्फ 17 सीटें ही मिल सकी थी, लेकिन विधानसभा चुनाव में इसका कोई असर नहीं दिखेगा। यानी लोकसभा चुनाव अलग था और विधानसभा चुनाव हर हाल में यहाँ पर अलग होने वाला है। इस बार BJP बेहतर प्रदर्शन करने वाली है, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने अपने सहयोगी दलों के साथ चुनाव लड़ने की बात पर भी जोर दिया है। तो Maharashtra फाइल्स में फिलहाल के लिए इतना ही। आपको हमारे इस वीडियो की खबरें कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।